तुर्वाइब विए नमस्कार मित्रों स्वागत है आप सभी का स्टड़ी आई क्यू में आज हम लोग एक बहुत ही दिल्चस्प एकॉनोमिक कॉनसेप्ट के बारे में चर्चा करने वाले हम लोग बात करने वाले है एजाइल अप्रोच के बारे एजाइल अप्रोच को तो दुदु कोवेड नाइटीं शॉक अütfen इंडिया ने एजाइल अप्रोच फॉलो किया इनफाइट एकॉनोमिक सर्वे ने वाताई कि हम लोग ने बारबल स्ट्राटेजी फॉलो की हम लोगों ने सेफटी नेट्स दिये लोगों को यानि की लोगों की जेब में डिरेक्टली पैसा ट्रांसफर किया गया बहुत सारे दूसरी स्टेप्स लिएगे जिससे की सेफटी नेट्स बनाएगे ताकि लोग खुद COVID-19 से लड़ने के यह त्यार हो रहे हैं और अजाइल अप्रोच इन जनल एक ब्रॉड अप्रोच हम लोगों इस्तिमाल किया जो हमारा एकॉनमिक रिस्पॉंस था तो COVID-19 शॉक तो हम लोग यहां पर समझरी की कोशिश करेंगे वाट इस इस एजाइल अप्रोच एक्जाक्ली इसके आला हम ल आपको सारी इंफॉर्मिशन मिल चाएगी चलिए चर्चा शुरू करते हैं और मैंने आपको बताया कि एकॉनमिक सर्वेय हाली में रिलीज हुई थी हम लोग इसमें चर्चा भी किती उसके पहले चेप्टर में स्टेट अफ इकॉनमी में यह बताया गया कि इंडिया की एक ग्रोथ रेट हम लोग 2019 2020 यह प्री पैंडेमिक लेवल पर पहुंच जाएंगे या फिर पहुंच चुके हैं अगर हम लोग जीडीप ग्रोथ एकॉनमी ग्रोथ के नंबर्स देखें तो कुछ इस डिरेक्शन में थे लेकिन जैसे ही कोविड ने हिट किया तो पूरे विश् रिकवरी के पात पर हैं तो हम लोग ने बहुत सारे स्टेप्स लिए काफी अंसर्टन टाइमस था पिछले दो सालों में बहुत सारी चीज़े बहुत सारी पॉलिसी बदली बहुत सारे डिसिजिजन लिए गये जिसकी वेशे आज हम लोग बात कर सकते हैं एक स्विफ्ट एकॉनोमिक रिकवरी मोड पे हम लोग पहुंच चुके हैं अब इसी के उपर हमारी चर्चा चले एकॉनोमिक सर्वे ने हमें बताया कि हमारा जो फ्रेमवर्ग था जिसकी बेसिस पे हम लोग ने डिसिजिजन लिए पिछले दो सालों में डाट वस बेस्ट ऑन बार्बल स् अब सेफ्टी नेट्स तो काफी सिंपल है सेफ्टी नेट्स मतलब अगर वर्स्ट सिनारियों आ जाए तो उसके लिए हम लोग ने काफी सारी सेफ्टी नेट प्रॉविजन ली थी बहुत ज्यादा लिक्विडिटी पॉंप-इन की थी हम लोगोंने अपनी एकॉनमी में आ अगर आप जिम जाते हैं तो आपने कुछ इस तरह की चीज़ देखियोगी अपकी डंबल या फिर बार्बल एक बार है और उसके दोनों एंड पे वेट्स लगे हुए तो उसी की उसी से इंस्पार्ड है यह बारबल स्ट्राटेजी बारबल स्ट्राटेजी फिनांस में य आपको समझ में आएगा अगर मैं उधारन दूगा अगर हम लोग डेवलप्ड कंटरीज के रस्पांस की बाता करें तो हम लोगा ने कुछ ऐसा ही किया या तो हम काफी अग्रसिव हो सकते थे और या फिर काफी एक्स्ट्रीम्ली कंजर्वेटीव हो सकते थे और हम लोगों ने इन दोनों चीज़ों का मिश्रण इस्तमाल किया हम लोग ने ना इधर रहे ना इस तरह ना कंप्लीटली अग्रेसिव थे ना कंप्लीटली कंजर्वेटिव थे यह आपको समझ में आएगा अगर मैं उधारान दूगा देखें अगर हम लोग डेवलप्ट कंट्रीज के र और एक्व डॉडाउन ना हो तो उन्होंने एक तरफ दूपलाइं कि लेकिन हम लोगने बार्बल स्ट्रेजी को इस्तमाल किया जहां पर हम लोगने क्विक रिसपॉंस की यह केलिब्रेटेड रिसफॉंस दिये हम लोग हम लोगने कंतिन्योस वीदबैक मेकानिजिसम सेट क्यों थे जिसके ऊपर हम लोग एक तरफ information continuously collect कर रहे थे और दूसरी तरफ worst outcomes के लिए हम लोग तयार थे कैसे by giving these safety nets safety nets मतलब जहां पे हम लोगों ने बहुत सारा पंपिन हम लोगों ने पैसा पंपिन किया लोगों की directly account में पैसा डाला प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना रोज़गार योजना बहुत सारे चीजों से हम लोगों ने liquidity हम लोग को ने भी पंपिन की लेकिन केवल liquidity पे हम लोग relied नहीं थे इसलिए बारबल strategy को हम लोगों हमने agile approach के साथ club कर दिया बारबल strategy में आप यहां पर हम लोगों ने दोनों का मिश्रण इस्तमाल किया था और इसको भी हम लोग continuously बदलते रहे यही है agile approach अब agile क्या होता है अगर आप agile term की बात करें agile काफी quick होनी चाहिए आपकी thinking अगर मैं इसकी हिंदी transition की बात करो agile का मतलब होता है चुस्त फूर्तीला बहुत ही टेज इमेडियेट इमेडियेट डिस लेने वाले तो हम लोग agile approach को समझ सकते हैं अगर हम लोग उसका counterpart समझे waterfall model जो हम लोग normal times में इस्तेमाल करते हैं अब economics हो कहीं पे भी हो हम quite sure कि अपने term सुना होगा अगर आप software engineering से connected है क्योंकि software development life cycle में हम लोग अलग-अलग models की बात करते है waterfall model agile model एटसेटर अब waterfall model नाम से पता चाहिए waterfall का मतलब क्या है पानी कचर ना एक जगह से आ रहा है और continuously फो हो रहा है और इसी डिरेक्शन में फ्लो होगा यूनि डिरेक्शनल आपकी policy रहेगी waterfall model मतलब आप चीजों को अनलाइज करोगे plan करोगे design करोगे बिल्ड करोगे और deploy करोगे रहेट इस यूनि डिरेक्शनल यानि की जो मैंने आपको बताया developed countries का अप्रोच था कि यह अपकी यूनि डिरेक्शनल पात नहीं होगी आप क्विक और निम्बल रहोगे जल से जल्द आप अपनी दिशा बदलोगे जैसी चीजें समझ रहें क्यूंकि continuous feedback mechanism लगावाए जो feedback आएगा उस हिसाब से आप अपने design करोगे फिर से plan करोगे फिर से हम लोगों ने धीरे धीरे लॉक्डाउं को इस किया स्पेशलिय अगर आपको याद होगा 2020 में शुरुवाती दौर में बहुती स्ट्रिक्ट लॉक्डाउं लगा मार्च 2020 में अल्मोस्तीन महीनियों के लिए था फिर उसके बाद धीरे धीरे अनलोग किया अब अनलोग कैस कि बात करें थर्ड वेव में इन फैक्ट एक कॉमन भी आ रहा है जहां पर हम लोग किया रहें कि थर्ड वेव कुछ है ने थर्ड वेव में थो सब लोग सर्फिंग कर रहा है और राइट तो अगें इस पार्ट अपर एजाईल अपर रिलाई करते हैं एजाईल में फीड़ इन फ्रिक्वेंसी इंडिकेटर अलग-अलग से क्किल से इंडस्टी त्री से ग्लोबल ट्रेंड क्या चल हूब क्या रही हैं इससारा चीज़ों को любимानोर करते रहें और जैसे जासे ऑन मॉनिकरिंग ओपर वह डिसीजं अपनी बदलते रहे, अब बहुत सारे decisions जैसे कि मेरा आपको बता है कि COVID की cases किस तरह आ रहे है, positivity rate किस तरह आ रही है, for example राज्यों में, जिन जिनलों में आपकी positivity rate कम है, 2000 ग्रीन तो वहाँ पर lockdown नहीं रहेगा या फिर restrictions कम रहेंगे, ताकि आपका business approach चलता रहे, तो हम लोगों ने ब toll collection कितनी है, COVID की cases हो गए, या फिर all the other economic parameters हम लोग continuously monitor कर रहे हैं, और ये सारी चीज़े आपको मिलेंगी economic survey में भी, या फिर monthly economic reports होती, finance ministry की, उसमें भी हम लोग देख सकते हैं, तो इन चीजों के उपर हम लोगों ने धीरे-धीरे steps लिए, let me explain you exactly क्या किया, देखे, अब बार security को inject किया, अब ऐसा नहीं कि एक ही बार में हम लोगों ने waterfall model यूज करके, COVID की वेसे economic shock लगा, तो मैंने बहुत सारा पैसा pump-in कर दिया, अपनी economy, नहीं हम लोगों ने ये नहीं किया, हम लोगों ने step by step किया, feedback को देखते हुए किया, पहले आत्मनिर्बर package 1 आया, जहां पे तीन लाग करोड, collateral free automatic loans दियेगे, बिजनसे को, MSME सको, MSME सेक्टर के उपर हमारा focus था, शिशू लोन दियेगे, आत्मनिर्बर package 2 आया, 25 आर करोड के आसपास additional capital expenditure हुआ, आत्मनिर्बर package 3 आया, तो धीरे धीरे we spoke about different liquidity injections, अब इसके अलाबा हम लोगों ने safety nets भी रखी ती, क्य step by step, step by step, step by step, economy, policies ले, और यहां पर केवल, सरकार ही नहीं, आप RBI की बात कर सकते हो, दूसरे सारे institutions की बात कर सकते हो, state governments की बात कर सकते हो, everybody followed a very similar kind of approach, अब सवाल यह उठता है कि, आगे चलके भी क्या हमारी agile approach ही रहेगी in future, perhaps, yes, at least for one or two years, क्योंकि अभी भी COVID का खतरा खतम नहीं हुआ है, we do know, Omicron and Omicron अभी भी फैल रहे हैं, लेकिन उसकी severity उतनी जदा बताई नहीं जारी है, बट अभी भी इंडिया में काफी जदा cases आ रहे हैं, काफी जदा positivity है, अब agile framework का क्या problem है, क्योंकि agile framework में हम लोग standard चीज़े follow नहीं कर रहे हैं, तो वो खुद ही to unforeseen shocks, अब एक उधारन समझाता हूँ आपको, कल ही अगर Omicron के मतले को यह एक और variant आगा है, जो बहुत ही खतरना है, तो हम लोगो फिर से strategy को reorient करना पड़ेगा, तो क्योंकि agile approach खुदी बहुत निम्बल है, खुदी बहुत, मैंने आपको बताया था, चुस्ते फे फूर risk क्या है, agile approach में आप risky decisions ले रहे हूँ, तो दूसरी तरफ आपको इसको hedge भी करना है, आप इसको hedge किया आपने safety net से, तो massive uncertainty थी, इसके लिए हम लोगों ने safety nets use किये, जिसकी प्रदान मंत्री गरीब कलिया नहीं हो जना, आत्मा निरबर package जो मैंने आपको बताया, बहुत सारे supply side reforms हम लोगों ने लाए, तो इन सब चीजों को follow करते हुए, हम आज economic recovery mode पे पहुंचे हैं, तो आगे आने माले से में भी शायद हम लोग agile approach को इस्तिमाल करें in the near future, अब आपको और भी clarity है कि जब हम लोग समझेंगे, इंडिया का जो agile response था, agile approach था और उसका और rest of the world का क्या अंतर था, लेकि हमारी economic survey clearly contrast करती है, इंडिया का अप्रोच, इंडिया का जो agile approach था, from the kinesian response, अब kinesian response मतलब क्या होता है, जौन मेनाड कीन्स, एक economist थे, जिनोंने बताया था, कि अगर slowdown चल रहा है economy में, तो आप massive liquidity infusion कीजिए, या फिर massive stimulus दीजिए, ताकि आपकी economy में demand ब prominent, और धीरे से हम कैसे थे 1980s में, kinesian economics ने थोड़ा सा एक back step लिया था, क्योंकि free market के उपर काफी ज्यादा focus था, free market, the neoliberal policies, इसकी वैसे kinesian idea थोड़ा सा back end पे चली गए थी, but 2008 जो recession है, उसके बात फिर से kinesian economics has become very prominent, और kinesian economics में हम लोग क्या करते है, massive fiscal stimulus देते हैं, upfront, अब waterfall model भी तो यही है, कि भाईया, अगर slowdown हुआ है, तो massive stimulus दे दो, यह तो waterfall model ही हुआ, अगर समझ लीजे, step 1 हुआ है, तो आप उसको reaction 1 देंगे, that is the waterfall model, और यही follow किया था, बहुत से developed countries, who followed the kinesian response, जहां पे massive fiscal stimulus दिया, अब यहां पे आपको यह समझना है, कि sir, rest of the world ने kinesian approach को क इसका एक और reason भी है, क्योंकि उनके पास उतनी economic capability थी, इसी लिए they went for a fiscal stimulus upfront, अब इंडिया एक ऐसी country है, जहां पे एक तो COVID-19 को शौक लगा है, दूसरी problem है कि government के पास खुद ही इतने तादा fund नहीं है कि वो massive stimulus के लिए चले जाए, तो इसी लिए हम लोगोंने calibrated agile approach हमारा ब recovery हो रही है, या फिर कोई एक sector है, जहां पे जादा stress है, इन सारी चीज़ों को हम लोगोंने द्यार में रखा, और उन जगह पे हम लोगोंने liquidity injection की, और liquidity injection भी काफी calibrated थी, धीरे धीरे हम लोगोंने पैसा economy में डाला, और जब हम लोग अभी recovery के mode पे हैं, हम लोगोंने SBI के report पे पड़ी कि आने वाले समय में शायद RBI, liquidity suck out करे, अब यह कैसे करेगा, reverse report rate बढ़ा कर, यही चीज़ बताई, in fact, जो हमारी economic recovery हो रही है, now it has gained momentum, और इसी लिए मैं आपको कहा, शायद agile approach अभी और continue करेगा, क्योंकि agile approach से ही हम लोगोंने समझा, किस चीज़ की जरूरत है, कभी हमें massive stimulus की जरूरत थी, आत्मने पर package दिया, उसके बाद हम लोगोंने देखा कि economy देरे-देरे recover हो रही है, तो हम लोगोंने capital expenditure के उपर spending डाली बहुत ज़ा, और इस साल भी हम लोगोंने वही देखा है, इस साल के budget में भी capital expenditure और infrastructure investment is at the center itself, प्रदान मंत्री गदिशक्ती plan है क्या, यही तो है, जो agile approach से हम लोगोंने देखा, देरे-देरे recovery हो रही है, अब मुझे investment करना है in capital expenditure, capital investment करनी है, तो यही कर रहा हूं है इस budget में, so probably this approach would be followed in the upcoming future also, अगर इस चीज़ के ओपर कोई और development होगी, कोई और news आईगी, तो we'll talk about that on study IQ, that is it right now from my side, thank you for watching this, जैहन. जैहन.